Hello friends, मेरे youtube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए कक्षा दस का जो पेपर है हिंदी का, आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए। तो फटाफट से जुड़ जाएं, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला प्रश्न है आपके लिए, जिसमें आपसे पूछा गया है चढ़ाई शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। चढ़ प्लस आई, चढ़ाई। ऑप्शन नंबर स आपका सही उत्तर रहने वाला है। नेक्स्ट है विद्यालय शब्द का सही संधि विच्छेद हो गया विद्या प्लस आलय, विद्यालय। ऑप्शन नंबर ब आपका सही उत्तर रहने वाला है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे जल जात पंक्ति में जलजात शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? फूलों के लिए, बच्चे के लिए, सजावट के लिए, आर्थिक विपन्नता दर्शाने के लिए। चार नंबर प्रश्न है हुई ही केऊ एक दास तुम्हारा, राम ने इस पंक्ति में दास शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो दास शब्द का प्रयोग इसमें किसके लिए किया है? अपने खुद के लिए। नेक्स्ट है नागार्जुन का जन्म हुआ था, तो नागार्जुन का जन्म हुआ था, आपको बताना कहाँ हुआ था। नेक्स्ट है अट नहीं रही है कविता में चारों तरफ किसकी सुंदरता फैली हुई है। सेवंथ नंबर है पान वाला स्वभाव का कैसा था। नेक्स्ट है बेटे की मृत्यु पर भगत क्या कर रहे थे। नेक्स्ट है अचानक रेल के डब्बे में लेखक को देखकर नवाब की आंखों में कौन सा भाव दिखाई दिया। दस नंबर है धरती से कुछ ज़्यादा ही धैर्य और सहनशील सहन शक्ति भी शायद उसमें लेखिका ने कहा है। नेक्स्ट है बुढ़वा बेईमान मांगे करेले का चोखा कहकर बच्चों ने किसको चिढ़ाया था। बारह नंबर प्रश्न है लेखिका ने जब एक सिक्किमी युवती से पूछा क्या सिक्किमी हो तो उसने क्या जवाब दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिले। और डिस्क्रिप्शन में हमारे whatsapp group का लिंक है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो हमारा नंबर है WhatsApp number seven eight double seven eight nine double six four eight. आप हमें मैसेज कर सकते हैं अगर कोई भी डाउट रहेगा तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो क्रिया कर्ता स्वयं न करके किसी से करवाता है उसे कौन सी क्रिया कहते हैं। सेकंड नंबर है मैंने सारा काम अभी किया है, इस वाक्य में अभी कौन सी क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट है ऐसे विशेषण शब्द जो अन्य विशेषताओं विशेषणों की विशेषताएं बताते हैं उनको क्या कहा जाता है। फाइव नंबर है सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। छः नंबर है परीक्षा शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर तीन है जिसमें आपको अपठित गद्यांश दे रखा है, जिसके, जिसको पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको गद्यांश के अंदर ही मिल जाएंगे। पहला प्रश्न है, जीवन कितने प्रकार का होता है? तो पहली लाइन देखिए, जीवन तीन तरह का होता है, तो इसमें उत्तर आ जाएगा आपका तीन। नेक्स्ट है, परोपकारियों का जीवन कैसा होता है? तो आप देखिए इसमें लाइन दे रखी है आपको, परोपकारी का जीवन, वो आपको पूरी की पूरी लिख देनी है कि परोपकारी का जीवन कैसा होता है। नेक्स्ट है, शास्त्रों में यज्ञ किसको कहा गया है? तो ये देखिए, शास्त्र में यज्ञ उसे कहा गया है जिसमें प्राणी मात्र का हित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की रक्षा के लिए क्या आवश्यक है? तो पृथ्वी की रक्षा के लिए क्या आवश्यक है? श्रेष्ठ कर्मों की तरफ समाज को लगातार प्रेरित करने के लिए कार्य करना चाहिए। नेक्स्ट है, इस गद्यांश का एक उचित शीर्षक लिखिए। तो आपको उचित शीर्षक लिखना है। नेक्स्ट है, परोपकारी का विपरीतार्थक शब्द गद्यांश से छांटिए। परोपकारी का क्या होगा? अपरोपकारी या अपरकारी, अपरारी, अपकारी जीवन। तो आपका अपकारी जीवन इसका विपरीत अर्थ होगा, क्योंकि आपको छांटना है गद्यांश के अंदर से ही, उससे बाहर आपको उत्तर नहीं देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, जिसमें आपको दे रखा है अपठित पद्यांश, जिसको पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ये देखिए, पहला प्रश्न है इसका, प्रयुक्त पद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। दूसरा है, इस पद्यांश में कवि ने किसको ग्राम देवता कहा है? तो ग्राम देवता किसे कहा है? क्वेश्चन नंबर तीन है, किसान किससे प्रेम करता है तथा किससे नहीं। चार नंबर है, किसान के निवास स्थान की क्या विशेषता है। पाँच नंबर है, कवि किसान से क्या चाहता है। सिक्स नंबर है, यह है न पसीने की धारा, यह गंगा की है धवल धार का आशय स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट है खंड ब, निम्नलिखित लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर लगभग चालीस शब्दों में लिखने हैं। पाँच नंबर प्रश्न है, सुनकर क्या तुम भला करोगी मेरी भोली आत्मकथा, कवि जयशंकर प्रसाद ने ऐसा क्यों कहा है। छः नंबर है, घेर घेर घोर गगन, कवि बादलों से ऐसा क्यों कह रहा है। सात नंबर प्रश्न है, नेताजी का चश्मा कहानी में निहित देशभक्ति के संदेश को अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। आठ नंबर प्रश्न है, कबीर पंथ मानव को किस प्रकार जीने की प्रेरणा देता है।
बालगोबिन भगत पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। नौ नंबर है, माता का अंचल पाठ में भोलानाथ द्वारा चूल्हे के सॉरी चूहे के बिल में पानी डालना बच्चों की किस मनोवृत्ति को प्रकट करता है, यह क्या उचित है। दस नंबर है, मैं क्यों लिखता हूँ पाठ के आधार पर समझाइए कि लेखक को कौन सी बातें लिखने के लिए प्रेरित करती हैं। ग्यारह नंबर है, आंख बचाना मुहावरे का अर्थ एवं वाक्य में प्रयोग लिखिए। नेक्स्ट है खंड से, जिसमें आपको पठित गद्यांश दे रखा है, जिसको पढ़कर प्रश्नों के उत्तर अपने उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं। ये देखिए बालगोबिन पाठ का आपका गद्यांश है। बालगोबिन अपने खेत में क्या कर रहे थे, तो आपको इसका उत्तर देना है। इसका उत्तर आपको लिखा हुआ है सीधा सीधा। बालगोबिन भगत समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े अपने खेत में रोपणी कर रहे हैं, तो क्या कर रहे थे, रोपणी। नेक्स्ट है, बालगोबिन के गीतों का क्या प्रभाव हो रहा था, तो बालगोबिन के गीतों का प्रभाव बताना है आपको क्या हो रहा था। नेक्स्ट है, बालगोबिन के संगीत को लेखक ने जादू क्यों कहा है, तो कबीर के वे सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। नेक्स्ट है, ये देखिए यहाँ से आपको उत्तर लिखना है इसका पूरा यहाँ तक। नेक्स्ट है, गीत के एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर कुछ को ऊपर स्वर्ग की ओर, कुछ को पृथ्वी पर खड़े लोगों के कानों की ओर भेजने से लेखक का क्या आशय है। अथवा में दूसरा गद्यांश है, इसको पढ़ना है और प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ये देखिए, ये इसके प्रश्न है। तेरह नंबर प्रश्न है जिसमें आपको दो पद्यांश दे रखे हैं, दोनों में से एक पद्यांश के आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। चौदह नंबर प्रश्न है, पान वाले का एक रेखांकित रेखाचित्र प्रस्तुत कीजिए अथवा लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति की सही समझ अब तक क्यों नहीं बन पाई है। नेक्स्ट प्रश्न है, गोपियों को उद्धव का संदेश क्यों नहीं आया अथवा उत्साह कविता में निहित संदेश को स्पष्ट कीजिए। खंड द है, स्वयं प्रकाश के कृतित्व एवं व्यक्तित्व के विषय में लिखिए अथवा मंगलेश डबराल के कृतित्व एवं व्यक्तित्व के विषय में लिखिए। सत्रह नंबर है, मैं क्यों लिखता हूँ पाठ के आधार पर विज्ञान के प्रति आपके मन में कैसी छवि उभरती है अथवा माता का अंचल पाठ के शीर्षक की सार्थकता इस पाठ की किस घटना में निहित प्रतीत होती है। प्रश्न संख्या अठारह है जिसमें आपको निबंध लिखना है किसी एक विषय पर। पहला है आपका शिक्षा में खेलकूद का महत्व, दूसरा है किसी मैच का आंखों देखा वर्णन, तीसरा है प्लास्टिक की दुनिया, चौथा है सांप्रदायिकता का विष। उन्नीस नंबर प्रश्न है, स्वयं को उच्च माध्यमिक विद्यालय रामगढ़ का विद्यार्थी विजय मानते हुए प्रधानाचार्य का ध्यान पुस्तकालय एवं वाचनालय की व्यवस्था की ओर आकर्षित करते हुए एक प्रार्थना पत्र लिखिए अथवा दूरदर्शन के महानिदेशक को पत्र लिखकर राष्ट्रीय एकता तथा सांप्रदायिक सद्भाव बढ़ाने वाले कार्यक्रम प्रस्तुत प्रसारित करने की प्रार्थना कीजिए। बीस नंबर प्रश्न है जिसमें आपको विज्ञापन बताना है, दोनों में से एक विज्ञापन आपको लिखना है। पहला है, जिलाधिकारी की ओर से स्वच्छता महाअभियान में सभी जिलेवासियों को सम्मिलित होने के लिए ध्यानार्थ एक विज्ञापन बताइए अथवा परिवहन अधिकारी की ओर से यातायात नियमों का पालन करने संबंधी एवं सार्वजनिक विज्ञापन बनाइए। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए सभी प्रश्नों को देख लें, याद कर लें, रट लें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.